Buy sell rent properties at propnationindia dot com. आज के वीडियो में हम आपको कुछ पुरानी क्लिप्स पे बेस्ड एक फ्लैट दिखा रहे हैं और ये फ्लैट बना हुआ है S C C Sapphire Rajnagar extension में, जहाँ पर आपको एंट्री करते ही दो ग्रीन लॉन्स मिलते हैं। बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, लेकिन दो लॉन्स आपको यहाँ पर मिलते हैं और मिलता है commercial complex with a playway school, जो कि डे बोर्डिंग स्कूल की तरह भी काम करता है। एक ग्रीन लॉन आपने उस तरफ देखा, एक सामने है। और ये है सोसाइटी का मेन एंट्रेंस। और अब हम चलते हैं टावर की तरफ। इस टावर में आपको दो स्टेयरकेस और तीन लिफ्ट मिल जाती हैं। नॉर्मली दो लिफ्ट्स मिलती हैं एक टावर में, लेकिन इस प्रोजेक्ट के अंदर दो ब्लॉक्स ऐसे हैं जहां पर आपको तीन लिफ्टें प्रोवाइड कराई गई हैं। तो आपको इससे कंजेशन थोड़ा कम फील होगा जब पूरी ऑक्यूपेंसी आ जाएगी उस समय पर। ये फ्लैट है 1395 यानी तेरह सौ पंचानवे स्क्वायर फीट का एक थ्री बी एच के। इसके साथ में आपको दो toilets और एक dressing room मिलता है। अभी हम ड्राइंग और डाइनिंग के एरिया में हैं, जो एक डिसेंट साइज का ड्राइंग डाइनिंग कहा जा सकता है। बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, लेकिन ये आपको कम भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें आपको सोफ़ा के लिए अलग से स्पेस है और डाइनिंग के लिए आपको अलग से स्पेस इसमें मिल जाती है। साथ में ही ड्राइंग डाइनिंग के आपको मिल जाएगी ये डिसेंट स्पेस वाली किचन। ये एक अच्छा साइज है किचन के लिए और इसमें आपको वेंटिलेशन भी पूरा प्रॉपर है, क्योंकि इसके साथ में ही आपको मिल जाएगी एक बालकनी भी। ये है इसके साथ में अटैच्ड बालकनी, जहां से आप बाहर के व्यूज भी ले पाएंगे और वेंटिलेशन भी आपको अच्छा मिलेगा। ये है डाइनिंग एरिया और यहाँ से एक बार हम आपको दिखा देते हैं पूरा। ये इसका पूरा ड्राइंग एरिया है, ये मेन एंट्रेंस है और जो ये डोर है यहाँ पर है कॉमन वॉशरूम, जो शेयरेबल है कॉमन एरिया ड्राइंग डाइनिंग और फर्स्ट बेडरूम के साथ में। ये है इसका फर्स्ट बेडरूम। इसमें आपको मिलता है एक ये वार्डरोब का स्पेस और ये वॉशरूम जो आपने अभी देखा था, और साथ में आपको मिलती है एक बालकनी। तो आपको अभी तक आपने दो balconies देख ली। ये दोनों बहुत ज़्यादा बड़ी balconies तो नहीं है, लेकिन ठीक है, आपको आउटर वर्ल्ड से कनेक्टेड तो रखती ही हैं।
और ये है इसका second bedroom, ten by ten इसका साइज़ है। इसमें आपको कोई बालकनी नहीं मिलती है, इसमें आपको मिलती है ये विंडो। और ये है इस रूम का एंट्री पॉइंट। ये है थर्ड और मास्टर बेडरूम। इसमें आपको मिलती है वार्डरोब और वार्डरोब के अलावा बालकनी जो सामने है, बट बालकनी बाद में। पहले हम आपको दिखाते हैं ड्रेसिंग और वॉशरूम का एरिया। ये है dressing room और ये सामने है वॉशरूम और ड्रेसिंग एरिया। और ये वॉशरूम ये उस टेन बाई टेन वाला जो बेडरूम है वहाँ से भी एक्सेसिबल है। और दोनों ही वॉशरूम में अच्छा ये है कि इसमें कमोड की पोजीशन कॉर्नर की तरफ है, तो आपको इसमें ठीक ठाक स्पेस मिल जाएगा। और ये है इसकी मेन बालकनी। विड्थ सारी बालकनीज की फाइव फीट है। और कुछ इस तरह के हैं बाहर के व्यूज़, क्योंकि काफ़ी लोगों ने कई बार ये कहा भी है कि आप बाहर का भी व्यू दिखाया करें। तो ये है मेन एंट्रेंस जहाँ से हमने वीडियो स्टार्ट की थी। और ये है इसका मेन पार्क और सोसाइटी का अंदर का व्यू। और अब आपके लिए स्क्रीन पर आ रहा है इस यूनिट का यूनिट प्लान। जो आपने वीडियो में यूनिट देखी है वो इसकी जस्ट अपोजिट थी। इसमें किचन लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दिख रही है, उसमें राइट हैंड साइड पर किचन थी। और अब आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं साइट प्लान। जो ये बीच में एक डिवाइडर टाइप आप देख रहे हैं, इससे पहले इस Phase टू है और ये जो अब आपके स्क्रीन पर है ये Phase वन है। Phase वन पूरे तरीके से ऑक्यूपाइड है। उम्मीद करते हैं कि ये जो हमारा छोटा सा एक प्रयास है आपको अच्छा लगा होगा। यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है अपने दोस्तों के साथ में आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। Thank you very much for watching the video. Take care, bye bye.